नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं हूं सुनैना और आज की वीडियो में मैं बताऊंगी किस तरीके से आप अपने Blouse में Pocket अटैच कर सकते हैं। अगर आपकी Blouse ऑलरेडी स्टिच्ड है, सिलाई कंप्लीट हो चुकी है Blouse में, फिर भी आप उसमें Pocket को अटैच कर सकते हैं। तो Pocket बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ये फैब्रिक की पीस ली है जिसकी लेंथ है फोर्टीन इंच एंड विड्थ है फोर इंच। अब उस Blouse को लीजिए जिसमें आपको Pocket लगाना है। तो Pocket मैं यहाँ पर नेक के पास लगाऊंगी। अब देखिए इस फैब्रिक को नेक के ऊपर इस तरीके से रख लेंगे और जितनी भी चौड़ी आपकी फैब्रिक है वहाँ तक नेक लाइन को ट्रेस कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने नेक को ट्रेस कर लिया है। अब इसी कर्व लाइन को कट कर लेना है और ये मैंने कट कर लिया है। अब जहाँ तक भी आपकी Pocket की चौड़ाई है वहाँ तक हेमिंग को खोल लेना है। और ये मैंने Blouse के हेमिंग को खोल लिया है। Blouse में सिर्फ हेमिंग वाली सिलाई को खोलना है, मशीन वाली सिलाई को नहीं खोलना है। अब फैब्रिक की एक और छोटे से पीस को लेंगे और इस फैब्रिक को इसके ऊपर रखकर सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। इस तरीके से आपको भी सिलाई लगा लेनी है। अब ये एक्स्ट्रा फैब्रिक है, इसे हम कट कर लेंगे। कट कर लेने के बाद यहाँ पर राउंड में छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे जिससे ये फैब्रिक आसानी से पलट सके। अब इसे हम पलट देंगे। पहले फिंगर से प्रेस कर लेंगे और उसके बाद पीछे की ओर टर्न कर लेंगे। इस तरह से पीछे की साइड टर्न कर देंगे छोटे वाले फैब्रिक को और यहाँ टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ टॉप स्टिच लगा ली है। अब देखिए इसे किस तरीके से सेट करना है। फैब्रिक की ये रॉन्ग साइड है, कपड़े को डबल फोल्ड कर लेना है इस तरीके से और ये छोटे वाले पीस को ऊपर की साइड रखना है। ये वाला जो कपड़े का पीस है इसे हम ऊपर ही रखेंगे। यहाँ से होते हुए पूरे यहाँ तक सिलाई लगाकर बंद कर लेना है। तो अब मैं मशीन पर बताती हूँ। सबसे पहले छोटे वाले फैब्रिक के पीस को हाफ फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है।
बस एक सीधी सिलाई लगानी है। अब इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे और छोटे वाले पीस को ऊपर रखेंगे और तीनों साइड पर सिलाई लगा लेंगे और बंद कर लेंगे। इसके पहले भी मैंने सिले हुए पेटीकोट के ऊपर Pocket लगाने का आसान तरीका बताया है। आपने अगर नहीं देखा उस वीडियो को तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं सिलाई मैंने लगा ली है और ये कुछ इस तरीके से दिखने लगेगा। अब इसे पलट कर सीधा कर लेना है। इसके कॉर्नर्स को अच्छे से बाहर निकाल लें। तो मैं कैंची की हेल्प से कॉर्नर्स को अच्छे से बाहर निकाल ले रही हूँ। तो ये इस तरीके से रेडी है और ये आपको कुछ पर्स की तरह दिख रहा होगा। अब Blouse को लीजिए और ये Blouse में जहाँ हमने हेमिंग खोला था यहीं पर इस Pocket को रखना है। ठीक इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने टाइम आपको बस इतना याद रखना होगा कि ये जो हुक आई वाली स्ट्रिप है इसके इधर से Pocket को रखना है और वहाँ पर सिलाई लगाना है। और ये बात भी ध्यान रखें कि ये Pocket की सीधी साइड है, इसे अपनी तरफ रखकर ही सिलाई लगाना है। Blouse में जो नेक लाइन की सिलाई है उसके ठीक ऊपर इस Pocket को रखकर सिलाई लगाना है। आपको वीडियो में अच्छे से पता चले इसलिए मैंने रेड Blouse के ऊपर येलो कलर का Pocket यूज़ किया है, लेकिन आप Blouse से मैच करता हुआ फैब्रिक यूज़ करें Pocket के लिए। तो देख सकते हैं मैंने इस Pocket को Blouse में अटैच कर लिया है। अब हमें क्या करना है, ये जो Blouse की पाइपिंग है इसे पहले की तरह हेम करके बंद कर लेंगे। यहाँ पर हाथ से ही हेमिंग करेंगे क्योंकि पूरे Blouse में हमने हाथ से ही हेमिंग की हुई है। एंड फाइनली हमने Blouse में Pocket को अटैच कर लिया है। ये देखिए, Pocket की गहराई को आप थोड़ा कम भी कर सकते हैं या बढ़ा भी सकते हैं। तो देख सकते हैं आप कितनी फिनिशिंग के साथ Pocket बनकर रेडी है। Blouse की सीधी साइड पर आप देख सकते हैं कहीं से भी आपको नहीं लगेगा कि Blouse में Pocket अटैच्ड है। सो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. धन्यवाद।